So hello guys, welcome back to channel. तो गाइस आप सभी लोगों को पता होगा कि इसके पहले BGMI का लैम्बोर्गिनी के साथ कोलैब हुआ था एंड उसमें गाइस आपको फ्री में एक सुपर कार देखने को मिली थी। तो सेम गाइस ये टाइम पे भी Koenigsegg के साथ कोलैब हो रहा है एंड इसमें भी चांसेस है कि आपको फ्री में कार ले सके। तो गाइस मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से फ्री में कार ले सकते हैं एंड कुछ ऐसी मिस्टेक्स जो मैंने की थी तो आप वो ना करें। तो इस चीज़ के बारे में मैं आपको बता दूंगा कि आप वो मिस्टेक्स ना करें। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अगर कार का लीक्स नहीं देखा है तो गाइस उसका लिंक भी आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, आप देख सकते हो एंड आप बताना कि कार कैसी है। एंड उसमें से गाइस कोई भी एक कार आप वन की वाली Koenigsegg की कोई एक कार आप फ्री में ले सकते हो। तो कैसे गाइस वो ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूँ। तो गाइस Koenigsegg की टोटल बारह कार्स आने वाली है एंड बारह में से गाइस आप कोई भी एक कार फ्री में रिडीम कर सकते हो वन की वाली। तो उसमें से गाइस शायद जो लेजेंडरी है वो वन की वाली रहेगी एंड जो मिथिक है वो थ्री की वाली रहेगी। तो आप कोई भी एक लेजेंडरी गाइस आप रिडीम कर सकते हो। तो जैसे एक ब्लैक वाली है एंड वाइट वाली है एंड लाइक इसका टेक्सचर्स नहीं आया, तो इसमें से गाइस लेजेंडरी में से आप कोई भी एक ले सकते हो, रिडीम कर सकते हो। तो गाइस कैसे ये मैं आपको बताता हूँ। तो गाइस कार आने के बाद एक इवेंट आपको मिलेगा स्पीड ड्रिफ्ट करके। तो इसके अंदर से गाइस आप टोटल चार कार्ड्स ले सकते हो अगर आपके पास फिफ्टी थाउजेंड यूसी है तो। बट आपको मैं सिंपल ट्रिक बताऊंगा, अगर आपके पास टेन थाउजेंड यूसी है तो उसमें गाइस आप एक कार्ड ले सकते हो, एक की ले सकते हो एंड उससे गाइस आप फ्री में कोई भी एक कार रिडीम रिडीम कर सकते हो। तो सिंपली उसके लिए आपको क्या करना है गाइस, आपको आ जाना है आपके आरपी पे एंड आरपी में आपको एक सेक्शन दिखेगा आरपी रिबेट। तो सिंपली गाइस आपको कब करना है, जब नया रॉयल पास आएगा तो तुरंत आपको नहीं परचेस करना है। जब नया रॉयल पास आने के बाद जब ये इवेंट आएगा वो टाइम पे आपको ऐसा करना है। वो टाइम पे आपको सिंपली क्या करना है, आरपी रिबेट पैक खरीदना है एंड एंड रिबेट करने के बाद सिंपली आपको लाइक इसका यूसी वापस लेना है। ये चीज़ मैं आपको और अच्छे से एग्जांपल आपको दूंगा मैं आगे। एंड आपको यहाँ से यूसी को रिबेट करना है एंड उसको वापस परचेस करना है। इससे टोटल गाइस जो है आपका टेन थाउजेंड यूसी स्पेंड हो जाएगा। तो टोटल दो महीने के लिए इवेंट रहेगा एंड दो महीने के लिए आप कर सकते हो। एंड यहाँ से सिंपली आप जो की है वो की को रिडीम करके आप कोई भी एक मन की कार आप ले सकते हो। तो इसको गाइस मैं आपको पूरा फाइनल बताऊंगा कि पूरी किस तरीके से ले। तो पूरा वीडियो को एंड तक देखिए, आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा कि आप किस तरीके से आरपी रिबेट ले। आपके आरपी रिबेट का पूरा एक्सप्लेन करूंगा एंड डेट बताऊंगा कि आपको कब तक आएगी एंड ये टाइम बताऊंगा कि आपको कौन से टाइम पे परचेस करना है। तो गाइस जो Koenigsegg का जो प्रोसेस आने वाला है आप फ्री में लेने वाला, तो सेम लैम्बोर्गिनी की तरह ही रहने वाला है। जैसे हमने लैम्बोर्गिनी रिडीम किया था तो सेम उसी तरीके का इसका भी प्रोसेस रहेगा। तो मैं आपको बताता हूँ कि गाइस किस तरीके से आप ले एंड किस तरीके से आरपी आप रिबेट करें। तो उसके लिए गाइस हम आते हैं पहले रॉयल पास पे। तो फर्स्ट चीज़ ये गाइस कि जब नया रॉयल पास आ जाएगा तब के तब तुरंत आपको अपग्रेड नहीं करना है। आपको जब ये इवेंट आएगा, इवेंट आने के बाद आपको रॉयल पास परचेस करना है एंड आपको मिशंस भी एक भी कंप्लीट नहीं करना है, क्योंकि आपको आरपी रिबेट करना पड़ेगा, तो उसके लिए मिशंस की ज़रूरत पड़ती है। तो सिंपली आपको क्या करना है, जब नया रॉयल पास आएगा तब के तब नहीं खरीदना है, जब ये वाला इवेंट आएगा। एंड उन्नीस तारीख को रॉयल पास आ रहा है एंड इवेंट में भी एक वीक बाद आ सकता है, मतलब ट्वेंटी सिक्स तारीख तक इवेंट आ जाएगा। तो आपको ट्वेंटी सिक्स तारीख को या इवेंट आने के बाद आपको रॉयल पास अपग्रेड करना है एंड अपग्रेड करने के बाद गाइस आपको आरपी रिबेट पैक खरीदना है। तो आरपी रिबेट पैक खरीदने के लिए टोटल आपको चाहिए रहेगा वन थाउजेंड यूसी। तो टोटल आपको one thousand three hundred UC चाहिए, three hundred royal pass upgrade करने के लिए एंड थाउजेंड आरपी रिबेट के लिए। एंड आपको रॉयल पास अपग्रेड करके आरपी रिबेट पैक खरीद लेना है। एंड उससे गाइस आपको सिंपली क्या करना है, आपको एक पैक खरीद के, आपको एक आरपी रिबेट पैक खरीद के जितने मिशन है सारे मिशंस कंप्लीट करके यूसी आपको वापस रिटर्न ले लेना है। एंड वापस जो आपको यूसी रिटर्न मिलेगा एंड आपको ये यूसी को वापस ऐड करना पड़ेगा। तो टोटल आपको फाइव टाइम्स करना पड़ेगा एक सीज़न के अंदर। एक सीज़न के अंदर आप फाइव टाइम्स ऐसा करोगे तो टोटल आपका एक सीज़न में फाइव थाउजेंड यूसी जो है वो स्पेंड हो जाएगा। एंड सेकेंड टाइम का आपका जब नेक्स्ट सीज़न आएगा तो नेक्स्ट सीज़न में भी सेम आपको यही चीज़ करना है। एंड आरपी रिबेट आप कैसे करोगे, जो आप आरपी मिशंस करते हो, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो ये सारे आरपी मिशंस आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे। अगर आप यहाँ से टोटल कंप्लीट करते हो तो आपको three thousand three hundred seventy five RP points यहाँ से मिलेंगे। आपको टोटल चाहिए five thousand RP points. And उसके बाद कैसे जो ये इलाइट के मिशंस रहते हैं तो इलाइट के पर वीक आपको टू हंड्रेड पॉइंट्स मिलेंगे, तो आपको total eight week four weeks का एट हंड्रेड पॉइंट्स मिलेगा। तो ऑलमोस्ट गाइस आपका four thousand one hundred and seventy point आपका यहाँ से हो जाएगा आरपी मिशन से, इलाइट एंड नॉन इलाइट दोनों को ऐड करके। एंड आपको चाहिए रहेगा एट हंड्रेड आरपी पॉइंट और, तो मैं बताता हूँ कि वो आपको कहाँ से मिलेगा। एंड सेकेंड चीज़ गाइस आपको मिलेगा यहाँ से आरपी पॉइंट डेली मिशन से। तो डेली मिशन से आपको यहाँ पे डेली टेन टेन पॉइंट्स मिलेगा, तो आप यहाँ से थ्री हंड्रेड पॉइंट्स कलेक्ट कर सकते हो। एंड सेकंड यहाँ पे जो आपको ऊपर दिख रहा होगा वीकली पॉइंट एटी पॉइंट और फोर हंड्रेड पॉइंट, तो यहाँ से guys three hundred two three hundred twenty and four hundred, तो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी पॉइंट्स आप यहाँ से ले सकते हो। तो almost guys more than five thousand points आपका यहाँ से कलेक्ट हो जाएगा। तो आपको सारे मिशंस करने हैं एंड यहाँ से आपको गाइस कुछ भी नहीं छोड़ना है। तो आप गाइस आप टोटली पूरा जो है आरपी आपका रिबेट कर सकते हो। तो इस तरीके से गाइस आपको करना है। एंड इस तरीके से अगर आप करोगे तो आप फ्री में Koenigsegg की जो एक कार आएगी लेजेंडरी, तो आप कोई भी एक लेजेंडरी ले सकते हो, या फिर मे बी मिथिक आ सकती है। बट जहाँ तक मुझे पता है कि अगर एक की वाली रहेगी तो लेजेंडरी रहेगी एंड थ्री की वाली वो मिथिक रहेगी, क्योंकि पिछले ऐसा लाइक लीक्स में ऐसा ही आया है। तो आप कोई भी एक लेजेंडरी कार्ड आप फ्री में ले सकते हो Koenigsegg की। तो ये होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो आपको सिंपली यही करना है, आपको आरपी रिबेट लेना है। एंड अगर आपको आरपी रिबेट के ऊपर एकदम अच्छे से एक्सप्लेनेशन चाहिए तो वो वीडियो में मैं बना दूंगा, या फिर चैनल पे है तो आप देख सकते हो, या फिर अगर आपको नई वीडियो चाहिए तो वो भी मैं बना दूंगा। तो बस गाइस आज के वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।